हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप जानेंगे अनाजों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। Cereal name in Hindi and English. उससे पहले फ्रेंड्स, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये है अनाज। अनाज जैसे गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, इस तरह की चीज़ों को अनाज कहते हैं। अनाज को इंग्लिश में Cereals कहते हैं। Cereals मीन्स अनाज। ये है गेहूं। गेहूं को इंग्लिश में वीट कहते हैं। वीट मीन्स गेहूं। ये है गेहूं का आटा। गेहूं के आटे को इंग्लिश में होल व्हीट फ्लावर कहते हैं। होल व्हीट फ्लावर मीन्स गेहूं का आटा। ये है दलिया। दलिया को इंग्लिश में ब्रोकन व्हीट कहते हैं। ब्रोकन व्हीट मीन्स दलिया। ये है चावल। चावल को इंग्लिश में राइस कहते हैं। राइस मीन्स चावल। ये है चावल का आटा। चावल के आटे को इंग्लिश में राइस फ्लावर कहते हैं। राइस फ्लावर मीन्स चावल का आटा। ये है सूजी। सूजी को इंग्लिश में सेमोलिना कहते हैं। सेमोलिना मीन्स सूजी। ये है मैदा। मैदा को इंग्लिश में रिफाइंड फ्लावर कहते हैं। रिफाइंड फ्लावर मीन्स मैदा। ये है मुरमुरा। मुरमुरा को इंग्लिश में पफ्ड राइस कहते हैं। पफ्ड राइस मीन्स मुरमुरा। ये है पोहा। पोहा को इंग्लिश में बीटन राइस कहते हैं। बीटन राइस मीन्स पोहा।
ये है साबूदाना। साबूदाना को इंग्लिश में सेगो कहते हैं। सेगो मीन्स साबूदाना। ये है सेवई। सेवई को इंग्लिश में वर्मचेली कहते हैं। वर्मचेली मीन्स सेवई। ये है चोकर। चोकर को इंग्लिश में ब्रान कहते हैं। ब्रान मीन्स चोकर। ये है मक्का। मक्का को इंग्लिश में मेज कहते हैं। मेज मीन्स मक्का। ये है मक्का का आटा। मक्का का आटा को इंग्लिश में मेज फ्लावर कहते हैं। मेज फ्लावर मीन्स मक्का का आटा। ये है जौ। जौ को इंग्लिश में बार्ले कहते हैं। बार्ले मीन्स जौ। ये है जई। जई को इंग्लिश में ओट्स कहते हैं। ओट्स मीन्स जई। ये है राई। राई को इंग्लिश में राई कहते हैं। राई मीन्स राई। ये है बाजरा। बाजरा को इंग्लिश में पर्ल मिलेट कहते हैं। पर्ल मिलेट मीन्स बाजरा। ये है बाजरे का आटा। बाजरे का आटा को इंग्लिश में पर्ल मिलेट फ्लावर कहते हैं। पर्ल मिलेट फ्लावर मीन्स बाजरे का आटा। ये है ज्वार। ज्वार को इंग्लिश में सोगम कहते हैं। सोगम मीन्स ज्वार। ये है कुट्टू। कुट्टू को इंग्लिश में बकवीट कहते हैं। बकवीट मीन्स कुट्टू। ये है कुट्टू का आटा। कुट्टू का आटा को इंग्लिश में बकवीट फ्लावर कहते हैं। बकवीट फ्लावर मीन्स कुट्टू का आटा।
ये है सिंघाड़े का आटा। सिंघाड़े का आटा को इंग्लिश में वाटरचेस्टनट फ्लावर कहते हैं। वाटरचेस्टनट फ्लावर मीन्स सिंघाड़े का आटा। ये है बेसन। बेसन को इंग्लिश में ग्राम फ्लावर कहते हैं। ग्राम फ्लावर मीन्स बेसन। ये है तिल। तिल को इंग्लिश में सेसमी कहते हैं। सेसमी मीन्स तिल। ये है तिल का तेल। तिल का तेल को इंग्लिश में सेसमी ऑयल कहते हैं। सेसमी ऑयल मीन्स तिल का तेल। ये है सरसों। सरसों को इंग्लिश में मस्टर्ड कहते हैं। मस्टर्ड मीन्स सरसों। ये है सरसों का तेल। सरसों का तेल को इंग्लिश में मस्टर्ड ऑयल कहते हैं। मस्टर्ड ऑयल मीन्स सरसों का तेल। ये है अलसी के बीज। अलसी के बीज को इंग्लिश में फ्लैक्स सीड कहते हैं। फ्लैक्स सीड मीन्स अलसी के बीज। ये है नूडल्स। नूडल्स को इंग्लिश में नूडल्स ही कहते हैं। नूडल्स मीन्स नूडल्स। ये है पास्ता। पास्ता को इंग्लिश भी पास्ता कहते हैं। पास्ता मीन्स पास्ता। ये है कुटकी। कुटकी को इंग्लिश में लिटिल मिलेट कहते हैं। लिटिल मिलेट मीन्स कुटकी। ये है मखाना। मखाना को इंग्लिश में फॉक्सनट्स कहते हैं। फॉक्सनट्स मीन्स मखाना। ये है चना। चना को इंग्लिश में ग्राम कहते हैं। ग्राम मीन्स चना। ये है राजमा। राजमा को इंग्लिश में किडनी बीन्स कहते हैं। किडनी बीन्स मीन्स राजमा।
ये है काबली चना। काबली चना को इंग्लिश में चिकपी कहते हैं। चिकपी मीन्स काबली चना। ये है धान। धान को इंग्लिश में पैडी कहते हैं। पैडी मीन्स धान।
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment down. YouTube.